Good morning student. How are you? I hope you all are fine. This is your English session. Previous English session में मैंने आपको फोनिक बुक्स बुक का पेज नंबर थर्टीन कराया था। आज हम करेंगे हमारी फर्स्ट बुक ऑफ फोनिक का page number fourteen. Practice time. Look at each picture and read the words given with them. Circle the correct word. देखिए आपको यहाँ पर कुछ पिक्चर्स नजर आ रही हैं, आपको उन पिक्चर्स को देखकर करेक्ट वर्ड को सर्कल करना है। बताइए what is this? This is doll. D doll. तो ड फोनिक वर्ड ड साउंड हमें मिलता है डी से, that means ये है correct word doll. Second picture देखिए, what is this? This is cat. क कैट। और देखिए इसका फर्स्ट यानी बिगिनिंग लेटर है बी, बी का फोनिक साउंड है ब, तो ये तो ब कैट नहीं हो सकती, सी क कैट, तो ये है करेक्ट वर्ड, इसे सर्कल कर दीजिए। नेक्स्ट है, बताइए what is this? This is goat. G ग गॉट, जबकि सेकंड वर्ड का फर्स्ट लेटर है सी, सी क कॉट, तो करेक्ट वर्ड है जी ग गॉट, तो आप उसे इस तरीके से सर्कल कर दीजिए। नेक्स्ट देखते हैं, बताइए नेक्स्ट पिक्चर किसकी है बच्चों? नेक्स्ट है हेन, ह एच ह हेन, जबकि फर्स्ट जो वर्ड है उसका बिगिनिंग लेटर है पी, पी प, तो क्या पी प हैन होता है? नहीं, एच ह हैन, तो ये है करेक्ट वर्ड, इसे इस तरीके से सर्कल कर दीजिए। नेक्स्ट पिक्चर देखते हैं। नेक्स्ट पिक्चर है जग, जे ज जग, जबकि सेकंड वर्ड जो है उसका फर्स्ट बिगिनिंग लेटर है म, एम म, तो फर्स्ट है इसका करेक्ट जे ज जग। नेक्स्ट पिक्चर देखते हैं। What is this? This is nuts. जो मेवे होते हैं, आलमंड्स, कैश्यू, पीनट्स, इन सभी को हम कहते हैं नट्स। और नट्स में हमें फोनिक साउंड मिल रहा है न, एन, न, नट्स, जबकि फर्स्ट वर्ड का बिगिनिंग साउंड है ह, ह, हट, न, नट। तो सेकंड वाला है हमारा करेक्ट वर्ड, सो आप उसे इस तरीके से सर्कल कर दीजिए। नेक्स्ट पिक्चर देखते हैं। हमारी नेक्स्ट पिक्चर है पी प पेन, एम म मैन, मैन मीन्स आदमी, पी प पेन। तो इस तरीके के बर्तन को हम कहते हैं पेन, तो उसे सर्कल कर दीजिए। नेक्स्ट है, बताइए, ये तो आप सबने देखा ही होगा, आर र रैट। तो देखिए आर र का साउंड हमें मिल रहा है आर से, that means ये है करेक्ट वर्ड आर र रैट। देखिए यहाँ पर सी, सी का फोनिक साउंड है क, ओ, ओ का फोनिक साउंड है ओ, पी, क, ओ, प, कॉप। नेक्स्ट है टी, टी का फोनिक साउंड है ट, ट, ओ, प, टॉप। बताइए what is this? This is top, जिसे आप हिंदी में लट्टू भी कहते हैं। तो ये है करेक्ट वर्ड। I hope आपको अच्छे से क्लियर हो गया हो। तो अब बात करते हैं आपके होमवर्क की। पेज नंबर 14 आपको अपनी माई फर्स्ट बुक ऑफ फोनिक्स, देखिए इस तरीके से जो बुक है आपकी my first book of phonics, उसका पेज नंबर 14 आपको बुक में ही कंप्लीट करना है इसी तरीके से। बट ध्यान रहे होमवर्क करते वक्त डेट मेंशन करना ना भूलें। हम फिर मिलेंगे नेक्स्ट session में और आप अपने फोनिक्स को इसी तरीके से रिवाइज करते रहें। Bye bye, will meet again.